Power Grid दोस्तों पब्लिक को सता रहा है। जैसा मैंने आपको बताया 210 भी दे चुका, 225 भी दे चुका। मैंने फ्रेश बाइंग दी थी Power Grid के अंदर 190 और स्टॉक 190 को नहीं जा रहा है, 200 से रिवर्सल हो रहा है। तो काफ़ी बार मुझे मैसेजेस आए हैं और मैसेजेस पे पूछ भी रहे हैं कि क्या Power Grid 190 जाएगा नहीं जाएगा। दोस्तों जो ये परफॉर्म कर रहा है अभी के लिए एमएसीडी में, ये पहले थोड़ी रैली देगा, रैली देगा, बायर को कैच करेगा, उसके बाद डायरेक्ट फॉल करेगा कॉम्प्लिकेटेड एमएसीडी प्लस लेवल पे बनाते हुए। जो अब मैं बोल रहा हूँ आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, आगे चल के अभी के वीडियो में मैं आपको जब कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए डिटेली बता दूंगा तो जब आपको समझ में आ जाएगा। और एक बात है, Power Grid एक ऐसा स्टॉक है दोस्तों जो पब्लिक के डिमांड पे बढ़ता है। अगर पब्लिक का इंटरेस्ट होगा तो ही Power Grid बढ़ेगा, वरना नहीं बढ़ेगा। एक पब्लिकली चलता हुआ स्टॉक है। और एक बात, अगर इसमें रैली आई तो डायरेक्ट रैली आएगी, रिवर्सल रैली आएगी तो ये भी रिवर्सल डायरेक्ट रैली आएगी। बस इसके अंदर जो मूवमेंट होता है कांस्टेंट मूवमेंट होता है, जो भी काम करता है ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन, स्टैंडर्ड प्रॉफिट के लेवल पे ही Power Grid काम करता है दोस्तों। तो उसके हिसाब से हम लोग Power Grid पे कैसे काम करें मैं आपको आगे चल के वीडियो में डिटेल ही बता दूंगा। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Power Grid. अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Power Grid का दोस्तों ये वन डे का कैंडल चार्ट है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। अगर आप देखेंगे पहला ब्रेकआउट हमारा 185 और दूसरा ब्रेकआउट हमारा 200 लेवल पे देखने को मिला और ये स्टॉक इसी 200 लेवल से बाउंस बैक कर रहा है, जो बहुत सही नहीं है। पूरा का पूरा बायर को कैच करने की साजिश। अब ये क्या करेंगे, नीचे आएगा, लूज फॉर्म करेगा, लूज फॉर्म करते हुए क्लब होगा और थोड़ी बहुत रैली देगा तो 215 और देगा तो 216 का रैली देगा, जिसके अंदर ज़्यादातर क्या समझते हैं जो नॉर्मली पीपल बोल रहा हूँ दोस्तों, लूज फॉर्म कर रहा है, आर एस आई 40 का सपोर्ट पकड़ा है, अब ये स्टॉक ऊपर की ही रैली देगा। दोस्तों नहीं, अभी के लिए पावर सेक्टर का पावर खत्म हो रहा है और जो भी सीजनल है सीजन खत्म हो चुका। जब सीजन आया सीजन की रैली दे चुका, जब डिविडेंड दिया, डिविडेंड को पब्लिक को सताया, मैंने वेट कराया, डिविडेंड की रैली भी मैंने देने लगाई। तो इस बार भी मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं दोस्तों, अभी के लिए रुकिए, अभी के लिए रुकिए, सब्र करिए। Power Grid में 190 देखने को मिला तो ही एंट्री लीजिए, वरना एंट्री मत लीजिए। ये जो डिविडेंड दिया है, डिविडेंड बस बायर को कैच करने के लिए दिया है। बायर को क्यों ये वाला दोस्तों रैली देने के लिए दिया है और ये वाला बायर को कैच करने के लिए है, क्योंकि इस तरफ अगर आप देखेंगे नीचे का लेवल, ये जो डिविडेंड दिया है ऊपर का लेवल, बायर तो कैच हो गया है। अब ये बायर जब तक एग्जिट नहीं करेगा तब तक Power Grid अंडर परफॉर्म ही करेगा, थोड़ा बहुत ऊपर जाते हुए रैली देने की कोशिश करेगा, इधर भी बायर को कैच करेगा। स्टैंडर्ड प्रॉफिट 2020 में बॉटम जाते हुए इसने दिया 140 लेवल पे, उसके बाद Power Grid अभी तक स्टैंडर्ड प्रॉफिट नहीं दिया, यानी स्टॉक ये फिर से नीचे 140 जाने की क्षमता रखता है दोस्तों, ताकत रखता है। और ये अगर जाएगा तो जाएगा 160 भी हमें 2021 में देखने को मिलेगा अगर स्टैंडर्ड प्रॉफिट देने की कोशिश करा। अगर स्टैंडर्ड प्रॉफिट नहीं देगा तो स्टॉक में 170 का सपोर्ट बनेगा, 190 तक तक को रिवर्सल का रैली देखने को मिलेगा। तो कहीं से भी देखिए Power Grid में जो ये बायर को कैच करने की साजिश रच रहा है, ये ये साजिश ही है दोस्तों। तो मेरा सिंपल सजेशन, छोटा मोटा सजेशन जो भी है एक ही है दोस्तों, स्टॉक में एंट्री लेना है तो 190 लेवल, वरना एंट्री लीजिए ही मत। जो भी रैली है कॉम्प्लिकेटेड एमएसीडी बनाते हुए देने की कोशिश कर रहा है, इधर भी बायर को कैच करने की कोशिश कर रहा है, इधर भी बायर को कैच करने की ही कोशिश कर रहा है, रैली बाद में देगा। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए। Thirteenth April 2021 Tuesday, Power Grid का क्लोजिंग है 208.75 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फॉर फिफ्टींथ अप्रैल 2021 थर्सडे के लिए। थर्सडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेके चल सकते हैं दोस्तों। और एक बात है, अगर आपको intraday live market decision making में दिक्कत हो रही है, पोजिशनल कॉल पे कैसे काम करना है, एवरेज स्ट्रेटजी कैसे मेंटेन करते हुए ओवरऑल एवरेज को नीचे लाना है, समझ में नहीं आ रहा है, तो आप मुझे आपके अपने Hyper Trade SB Instagram के अंदर डीएम कर सकते हैं दोस्तों।